हवन एक प्राथीन भारतिय परंपरा है जिसमें अगनी की पूजा और यग्डि किये जाते हैं। कपूर के पौधे की लकड़ी या इसके तेल को हवन में उप्योग किया जाता है। जब कपूर का दुआ हवा में उठता है तो या आत्मा को शुद्ध करने, निगेटिविटी को दूर करने और पॉजिटिव एनरजी को डवलप करने में मदद करता है। इससे आसपास का महौल शुद्ध होता है और शांती और सुख का अनुभव होता है। हेलो फ्रेंड्स एक बाफ फिर से आपका स्वागत है आपके अपने चैनल हमारा बगीचा में। तो दोस्तों अब तक आप समझी चुके होंगे कि आज का वीडियो किस पॉधे के बारे में है। जी हाँ दोस्तों आज हम बात करेंगे कपूर के पॉधे और उसके गुणों के बारे में। जिसे हिंदी में कपूर के नाम से जाना जाता है। इंग्लिश में कैमपर और इसका बोटानिकल नाम है सिनोमोमम कैमपोरा। यह दार्चीनी की फ्रामरी का पॉधा है जिसकी पत्यां बिल्कुल दार्चीनी के जैसे दिखाई पड़ती है। इसके श्रक्टिशालिक गुडों के कारण गया स्वास, इसकिन के और वसालों में उप्योगी होता है। यह पॉधा धार्चीनी के साथ की गरेलू उप्योगों में भी उप्योगी है। इस पॉधे की सुगंधित हरी पत्यों में एक खास खुश्बू होती है जो इसे विशेश औशदिय गुडों से युक्त बनाती है। जब इसकी पत्यों को हम हाथ से मसलते हैं तो हमारे हाथ कपूर की खुश्बू से भर जाते हैं। वैसे तो कपूर का पॉधा अपने घुडों से भरा होने के कारण इसके बारे में जितनी तारीक की जाए कम है। लेकिन इस वीडियो को बहुत लंबा ना करते हुए आया हम इसके गुडों पर कुछ ध्यान डालते हैं। तो दोस्तों जब हम कपूर का पॉधा अपने घर में लगाते हैं। तो बिना कुछ किये हैं हम उसके सबसे बड़ा बेले पेट एक उठाते हैं। जो कि होता है एयर को प्यूरिफाई करना। कपूर का पॉधा आपके आसपास के बातावरण को शिद्द करता है। पॉधास होने से आप नेचरली किसी भी डिजीज से बचे रहते हैं। जब आपके आसपास का वातावरण साप और स्वक्ष और पॉलुशन फ्री होता है। तो काफी समस्याओं से आप खुदवाख खुद मुक्त हो जाते हैं। जैसे कि सास संबनी समस्याएं, खासी, जुखाम, सास संबनी समस्याएं मुक्यता जो हैं पॉलुशन के कारण ही होती है। इसकी अलावा इस पॉदे को लगाने से आप घर में अपने साप, मखी, मच्छरवा, केड़े मखोड़ों से बचे रह सकते हैं। क्योंकि इसकी फ्रेग्रेंस इतनी तेज होती है कि आपकी घर में खेड़े मखोड़े नजर ही नहीं आएंगे। कपूर में एंटरस्टेप से गुड़ होते हैं जो घावों को और इसकिन इंफेक्शन को भरने में मदद करते हैं। इसके लावा यहां माल स्पेशों के दर्द और जोड़ों के दर्द के लिए क्रीम या ओईल के रूप में भी इस्तिमाल किया जाता है। कपूर का पौदा इसकिन केर में भी बहुत बेनिफेशल होता है। इसका इस्तिमाल इसकिन इंफेक्शन को कम करने, एक्ने और पिंपल्स को कंट्रोल करने और इस कलर को ट्रेर करने में भी किया जाता है। अपने गुरू के कामेंड यहां आपकी द्वचा को स्वक्ष, ताजगी से भरा और चमकदार बनाने में मदद कहता है। कपूर का पौधा एक ऐसा पौधा है, जिसे हम मसाले के रूप में भी उप्योग कर सकते हैं। इसकी सुगन और स्वात आके खाने को निखाती हैं और स्वादिश्ट बनाती है। इसके उप्योग से खापका डाइजेशन अच्छा होता है और आपके पेट में एसिडेटी और पेट की समस्याओं को कम करने में मदद मिलती है। कपूर के धाल्विक उप्योग से तो हम सभी पर्चित हैं। हम सभी के घरों में पूजा पाट और हवन कपूर के बेना अधूरा होता है। कपूर के पौदे की लकड़ी या इसके तेल को हवन में उप्योग किया जाता है। कपूर का धूआ जब हवा में उठता है तो यह आपके आसपास के सारे निगेटिव एनरजी को दूर करके पॉजिटिव एनरजी को डवलप करने में मदद करता है। जहां पर यह बताने भी बहुत जरूरी है कि हमारे घरों में जो केमीकल से बना हुआ कपूर होता है। जो फूरी तरिके से पौदों से नहीं बना है। क GB, इस के में आम गमिला कर जाता है। दूसरा देशी कपूर जो पेड़ों की छाल वा लबड़ियों से निकलने वाले तेश से बनाया जाता है, तो दोस्तों जैसा कि आपको पता चल गया होगा कि कपूर का पौधा एक आपने लिए कितना ही बेनेफिशिल प्लांट है, जो कि हर घर में होना ही चाहिए, तो अगर आपने अभी तक अपने जबने इस पौधे को नहीं लगा रखा है, तो आप इस पौधे को जरूर लगाईए, इस पौधे को लगाना बहुत ही आसान होता है, इसे हम बीच के द्वारा भी लगा सकते हैं, और आप इसे नर्सरी से एक पौधा लाकर भी लगा सकते हैं, नर पाम बलाग डिए ठीप नरशी आखला लगातों लोगा पर नंकोराया को युदू na कने से उतार मंधडी के लिए ओसने आप इसको को लगाें भी काजाने प्शनेशी मार्हां चेले करेगा बस तो घूलbl जहां पर कम से कम 3-4 घंटे की दूप मिलती हो और इसको बहुत जड़ा फर्टिलाइजर की जरूत नहीं होती है यह बहुत हाड़ी प्लांट होता है बहुत अच्छे से चलता है अगर आपकी बालकमी में भी चोड़ी सी जगा भी है तो आप बहां पर इस प्लांट को सब्सक्राइब करते हैं इस से मच्चरों को भगाने के लिए उप्योग किया रगता है सुदन मच्रों को दूर रख ती है और उन से बचाव करती है इसे घ्रवी उप्योग करके आप अच्छी इंधी पास सकते है और अपने डिप्रेशन को कम कर सकते हैं दो तो या थी कप प्लांट और उसके कुछ बैनेफिट के बारे में एक इंट्रेस्टिंग वीडियो कपूर का प्लांट एक ऐसा प्लांट है जिसे स्वास लिकर इसकिन केर और मसालों तक वहुत सारे बेनेफिशल गुण होते हैं अगर आपको या वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज हमारे च कमेंट करके हमें जरूर बताएं थैंक यू और वाचिंग